So hello everyone and welcome to Chanakya IAS Academy Jaipur YouTube platform. तो आज हम डिस्कस करेंगे Chanakya Current Nama of 14th October. देखिए, उससे पहले मैं कुछ एक इंपॉर्टेंट बात आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ। वो इंपॉर्टेंट बात यह है कि अक्सर जो एक कॉमन क्वेरी आती है एस्पिरेंट्स की कि सर ये डेली डेली करंट अफेयर पढ़ने से क्या होगा, क्या हम एक साथ ही मैगजीन नहीं पढ़ सकते कोई, कि जैसे जो मंथली मैगजीन आती है, वीकली current affairs आते हैं, क्या अगर हम उनको पढ़ें तो क्या होगा, और ये डेली अगर हम देखें तो क्या होगा। देखिए, सबकी अपनी अपनी एक स्ट्रेटजी होती है, मैं उस स्ट्रेटजी पे नहीं जाऊंगा, बस इस बात का मैं आपको फ़ायदा बता सकता हूं कि अगर आप डेली current affairs देखते हैं या फिर आप डेली जो रोज़ न्यूज़पेपर आ रहा है अगर आप उससे अपनी जो नॉलेज है उसको इम्प्रूव करते हैं तो उसमें क्या होगा। जैसे सपोज कीजिए, मैं आपको एक एग्जांपल के साथ ये चीज़ शुरू करना चाहता हूँ कि अगर हम डेली डेली current affairs पढ़ें और अगर हम सिर्फ एक बार मंथ में या फिर वीक में स्टार्ट कर दें अपनी रीड करना कोई भी मैगजीन, तो हम देखते हैं। देखिए, हमने बहुत ही डिटेल में एक चीज़ डिस्कस की थी, जैसे कि आपको याद होगा इंडियाज अबॉर्शन लॉ, एमटीपी हमने डिस्कस किया था, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, उसके ऊपर बार-बार हमने ध्यान दिया था कि दो बड़े मुद्दे आ रहे थे कि एक अनबॉर्न चाइल्ड के राइट्स प्लस एक दूसरी तरफ एक महिला के अपने ऊपर अधिकार यानी अपने शरीर के ऊपर अधिकार, इन दोनों की एक बड़ी डिबेट हमने देखी थी कि इन दोनों के अंदर क्या-क्या कंपैरिजन किया था। तो अगर आप उस चीज़ को फॉलो कर रहे हो तो आपको इतना ध्यान दे के डेली डेली एक ही चीज़ को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आप रोज़ करंट अफेयर देख रहे हो तो आपको सिर्फ जो आर्टिकल उससे रिलेटेड आएगा, जो आपने इन डेप्थ पहले से कवर किया हुआ है, उसको बार-बार उसके ऊपर टाइम वेस्ट करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है, जो आर्टिकल्स आते हैं उसमें एक छोटा सा ही अपडेट होता है और जो कोर फैक्ट है जो यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है, हमें सिर्फ उससे ही मतलब होना चाहिए। और आज हम वही देखेंगे कि ये इतना इंपॉर्टेंट आर्टिकल है कि तीन जगह पे ये आया है, The Hindu में दो बार आया है, प्लस Indian Express में ये दोबारा रिपीट हुआ है। तो इसकी इंपॉर्टेंस के साथ हम शुरुआत करेंगे आज के Chanakya's Current Nama की। और पहले देख लेते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक्स आज हम डिस्कस करेंगे। तो पहला टॉपिक है Supreme Court on anti defection law, और ये इंपॉर्टेंट किस लिए है, G S two and ethics. और The Hindu का ये आर्टिकल है India AI strategy, G S three के लिए इंपॉर्टेंट है साइंस एंड टेक में। फिर The Hindu का आर्टिकल है, सोर्स इसका The Hindu है। ड्राफ्ट पॉलिसी ऑन रोबोटिक्स जो रिसेंटली कल रिलीज की है, ड्राफ्ट पॉलिसी ऑन रोबोटिक्स, ये जी एस थ्री के लिए इंपॉर्टेंस है, साइंस एंड टेक, और सोर्स है The Hindu. And Supreme Court on abortion जो अभी हमने जस्ट देखा है। तो now let us begin the Chanakya's Current Nama of 14th October.
Supreme Court raps Maharashtra speaker for disregarding court order. Heading आपको समझ में आ रही है, लेकिन इसके पीछे का मुद्दा क्या है वो हम समझेंगे। देखिए, बात है 11 मई की। 11 मई को सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच ने महाराष्ट्र के स्पीकर को कहा था कि भाई आप ये जो इतने सारे डिस्क्वालिफिकेशंस हैं जो ये एमएलएज फेस कर रहे हैं, टोटल छप्पन डिस्क्वालिफिकेशंस फेस कर रहे थे एमएलएज, उनके ऊपर आप क्या कीजिए, कोई टाइमलाइन डिसाइड कीजिए, आप बताइए कि कब तक आप उनका जो है ये डिसाइड करेंगे कि ये डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। लेकिन अब तक कोई उनके ऊपर एक्शन नहीं आया। तो सुप्रीम कोर्ट ने अब उनको कहा है कि भाई आप एक फाइनल डेडलाइन दीजिए, आप प्रोसेस बताइए कि आप कब तक करेंगे। तो अब हम जानते हैं कि एंटी डिफेक्शन क्या है और सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्यों बोला है, क्योंकि आप अगर ध्यान से देखेंगे तो पार्लियामेंट तो एक लेजिस्लेटरी बॉडी है और सुप्रीम कोर्ट क्या है, जुडिशियल है, और आप ये भी जानते हैं कि क्या होता है, सेपरेशन ऑफ पावर होता है। तो अगर आपके दिमाग में ये ख्याल आ रहा है तो उस डाउट को भी अब हम क्लियर करेंगे। तो now let us see what is anti defection law. देखिए, एंटी डिफेक्शन लॉ बेसिकली जब नाइनटीन सिक्सटीज सेवेंटीज में क्या हो रहा था, एक व्यक्ति किसी एक पार्टी से चुनाव लड़के जीत जाता था, वो दूसरी पार्टी में चला जाता था, कहता था कि नहीं मैं तो इस पार्टी को सपोर्ट करूंगा। तब कोई ऐसा लॉ नहीं था, एक दल से दूसरे दल में चला जाता था। इस समस्या से निपटने के लिए एक कानून लाया गया जिसका नाम था एंटी डिफेक्शन लॉ, और उसे किस में इंसर्ट किया गया, टेंथ शेड्यूल में। और जब उसे इंसर्ट किया गया टेंथ शेड्यूल में तो वो अमेंडमेंट कौन सा था, फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट। तो देखिए, इसको याद करने का सिंपल तरीका है, फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट लिखा है तो basically five into two tenth, so tenth schedule है ना, five into two ten, so tenth schedule में इंसर्ट किया गया और फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट हो गया। फिर उसके बाद इसका एक की पॉइंट ये था कि इसके, इसके प्रोविजन में अगर हम देखें तो इसका की पॉइंट ये था कि अगर कोई पर्सन अपनी पार्टी छोड़ के दूसरे की किसी पार्टी में चला जाता है तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन था कि अगर किसी पार्टी में सपोज कीजिए 99 मेंबर्स हैं तो उसमें से अगर हम वन थर्ड लेते हैं, वन थर्ड लोग मूव कर जाएंगे किसी दूसरी पार्टी में तो उसको मर्जर बोला जाएगा और वो डिफेक्शन नहीं होगा और उसमें आप डिस्क्वालीफाई नहीं होंगे। लेकिन फिर नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट आया 2003 में, जिसमें क्या बोला गया कि भाई वन थर्ड तो बहुत इजीली जा रहे हैं, है ना। जैसे मान लो कि मैंने ती-, 33 लोगों को इकट्ठा करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, 100 में से 33 लोगों को इकट्ठा करके मैं चला गया दूसरी पार्टी में, तो क्या होगा, मेरे तो कोई डिस्क्वालिफिकेशन लगेगा नहीं, और अगर डिस्क्वालिफिकेशन नहीं लगेगा तो मैं इजीली पार्टी चेंज कर सकता हूं। तो इस चीज़ से निपटने के लिए फिर दोबारा अमेंडमेंट किया गया नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट ऑफ 2003। देखिए 2003 अमेंडमेंट में क्या बोला गया कि अब आप अगर पहले जो कंडीशन थी वन थर्ड वाली, वो अब कंडीशन हट के क्या हो गई है, टू थर्ड, यानी कि अगर दो तिहाई लोग जाते हैं तब उसको मर्जर बोला जाएगा, ना कि सिर्फ एक तिहाई। यानी अब आपको 67 लोग लेके जाने पड़ेंगे अपनी पार्टी से दूसरी पार्टी में। तो ये थोड़ा टफ काम है ना, इसीलिए। तो याद रखने का तरीका क्या है, वही 2003 है, इसका मतलब टू थ्री यानी टू थर्ड इसको कर दिया अपन ने, तो 2003 का टू थर्ड। तो नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट में क्या हुआ था, ऑफ 2003 में टू बाई थ्री कर दिया था। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है क्योंकि प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। और अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो आपको ध्यान रखना है फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट और नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट ये क्या है, ये रिलेटेड है किससे, आपके एंटी डिफेक्शन लॉ से। देखिए इसमें एक और खास चीज़ है कि जब ये लॉ बना था तो उसमें एक कंडीशन डाली गई थी। कंडीशन ये डाली गई थी कि जो स्पीकर है वो डिसाइड करेगा कि अगर कोई व्यक्ति पार्टी बदल रहा है तो वो इस इस लॉ के अंडर डिस्क्वालीफाइड है या फिर नहीं है। तो कौन डिसाइड करेगा, स्पीकर डिसाइड करेगा। और उसके अंदर एक और कंडीशन क्या डाली थी कि जो स्पीकर का डिसीजन होगा वो जुडिशियल रिव्यू के अंडर नहीं आएगा। ठीक है, तो अब अगर स्पीकर ने डिसाइड कर दिया एक बार कि भाई ये तो व्यक्ति डिस्क्वालीफाइड नहीं है और भले ही वो डिस्क्वालीफाइड हो, तो फिर इस ऐसे केसेस में क्या होगा, तो फिर आता है किहोतो होलोहन केस। यानी कि इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला था कि ये जो स्पीकर है इसने कोई डिसीजन लिया और वो डिसीजन जो स्पीकर ने लिया वो फाइनल नहीं होगा। वो डिसीजन क्या होगा, वो जुडिशियल रिव्यू के अंडर आएगा। यानी कि आप क्या करोगे, डिसीजन तो ले लोगे लेकिन आप फाइनल डिसीजन वो नहीं होगा। वो सिर्फ जैसे अगर मैं ये कहूँ कि स्पीकर ने बोल दिया कि एक बार डिस्क्वालीफाई हो गया तो फिर उसके बाद क्या होगा, उस दोबारा इस इंसान को कोई भी पिटीशन नहीं डाल सकते, कोई भी रिव्यू नहीं करा सकते, तो वो गलत होगा स्टेटमेंट। स्टेटमेंट सही क्या है कि yes this is under the judicial review. और वो कौन से केस से एसोसिएटेड था, वो था किहोतो होलोहन केस। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको याद रखनी है। तो moving on to the next topic, working committee report. Seven working committees have submitted their official report on the centre's AI strategy. So देखिए एआई की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है अभी जनरली भी और यूपीएससी के लिए भी। I can't you know just let you know that ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अगर इस डेली न्यूज़पेपर को खोल के देखोगे आप उसके अंदर इतने सारे आर्टिकल पाओगे एआई से रिलेटेड। और रिसेंटली जो Indian India AI, basically India AI क्या है, इंडिया एआई स्ट्रेटजी है जो कि लॉन्ग टर्म, जैसे इंडिया के अंदर हम अगर हम देखें कि एआई का यूज़ कैसे करना है, और इसमें एक बहुत ही कीवर्ड आता है वो मैं आपको बताता हूं कि how AI will enable India and how India will enable AI. Basically कि एआई इंडिया को कैसे डेवलप होने में मदद करेगा और कैसे इंडिया एआई को डेवलप करेगा। तो ये टर्म्स आपको है ना अपने आंसर्स में यूज करने हैं। अब देखते हैं कि ये है क्या इंडिया एआई स्ट्रेटजी। ये स्ट्रेटजी ये है कि अगर हम देखें कि लॉन्ग टर्म में एआई किस तरह हेल्प करेगा तो उसके रिगार्डिंग जितनी भी पॉलिसीज हैं, स्ट्रेटजीज हैं, वो इस हेड के अंदर आएंगी। किस हेड के अंदर? इंडिया एआई के अंदर। अब इसको हम देखते हैं कि इसमें रिसेंटली जो कमेटी है उसने क्या-क्या अपने सजेशंस दिए हैं। इंडिया डेटा सेट्स प्लेटफॉर्म, ये एक प्लेटफॉर्म है जिसका यूज क्या होगा, this platform aims to collect Organize and create foundational AI models using anonymised data. इसमें एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है। देखो, कोई भी एआई का मॉडल, ये हम पहले भी Current Nama में डिस्कस कर चुके हैं कि कोई भी एआई का मॉडल जब बनता है तो उसे क्या है, ट्रेन किया जाता है। जैसे सपोज कीजिए कि कोई छोटा बच्चा है, ठीक है, वो क्या कर रहा है, बार बार आग की तरफ जा रहा है, आग की तरफ वो जा रहा है, लेकिन उसको पता नहीं है कि ये आग उसको क्या कर देगी, जला देगी। लेकिन एक बार उसने उसमें हाथ लगा लिया तो दोबारा वहां नहीं जाएगा, यानी उसका माइंड उसके लिए ट्रेन हो गया है, उसने वो चीज़ देख ली है, उसके ब्रेन में वो स्टोर हो गई है। उसी तरह से क्या होता है कि जब अब, अब वो देखेगा जब भी आग को, तो ऑटोमेटिकली क्या कर लेगा, उसको रिकॉग्नाइज कर लेगा। तो ऐसे ही एआई के मॉडल्स तैयार होते हैं जिसमें ढेर सारी डेटा का उपयोग किया जाता है, बहुत इनॉर्मस डेटा का यूज किया जाता है, और उससे होता क्या है, एक मॉडल तैयार किया जाता है एआई का, उसको बोलते हैं ट्रेनिंग डेटा, ठीक है। और ये ट्रेनिंग डेटा क्या रहेगी, एनोनिमस रहेगी, एनोनिमाइज्ड डेटा रहेगी। अब जब ये मॉडल ट्रेन हो जाएगा तो जिस तरह की डेटा पे इसको ट्रेन किया गया है उस तरह की डेटा को ये तुरंत आइडेंटिफाई कर लेगा और उसमें क्या बता देगा, जो भी आप उसके रिगार्डिंग डिटेल्स जानना चाहते हैं वो उसको तुरंत बता देगा। जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं, कोई भी एमआरआई है, एमआरआई जनरल प्रोसेस क्या होता है एमआरआई का, आप डॉक्टर्स को दिखाते हैं, डॉक्टर देख के बताते हैं कि ये वाला इशू है, ये वाला इशू है। लेकिन अब अगर हम ढेरों एमआरआईज को लेके एक उसका मॉडल बनाते हैं कि ये मॉडल हमने इसमें स्टोर कर दिया एआई में, तो वो क्या होगा, वो मॉडल ट्रेन होने के बाद क्या करेगा, जैसे ही आप उसमें एमआरआई की प्रोफाइल डालोगे, एक जो प्रोफाइल बन के आती है वो जैसे ही आप इसमें मॉडल में इंसर्ट करोगे, वो क्या ऑटोमेटिकली आपको रिकॉग्नाइज करके बता देगा कि क्या यहाँ पे कोई इश्यू है, क्या इस सेल में कोई इश्यू है, क्या कोई टिश्यू में प्रॉब्लम है। तो ये सारी चीज़ें वर्क करती है कैसे, डेटा से। तो इसको ट्रेनिंग के लिए डेटा चाहिए और उस डेटा के लिए ही ये क्या बनाया गया है, इंडिया डेटा सेट प्लेटफॉर्म। तो ये चीज़ आई होप आपको क्लियर होगी। फिर एआई कंप्यूट इंफ्रास्ट्रक्चर। अब दूसरी बात क्या होती है, जब ये मॉडल ट्रेन होता है ना, तब इसके अंदर बहुत सारी आपको क्या ज़रूरत होती है, एक बहुत ही अच्छे प्रोसेसर की ज़रूरत होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं GPU, basically graphic processing units. इस प्रोसेसर की आपको ज़रूरत होती है और जितना अच्छा आपका ये प्रोसेसर होगा उतनी अच्छी आपका मॉडल ट्रेन होगा और उतना ही बेटर आउटपुट आपको देगा। तो ये सारी चीज़ें किस में बनेगी, एआई कंप्यूट इंफ्रा। एआई से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो आपको क्या लिखना है कि इस स्ट्रेटजी में दो इंपॉर्टेंट एरियाज भी आइडेंटिफाई किए गए हैं। पहला है इंडिया डेटा सेट प्लेटफॉर्म्स, जहां पे एनोनिमाइज्ड डेटा बन, जो है कलेक्ट की जाएगी और उसको यूज किया जाएगा। फिर दूसरा है एआई कंप्यूट इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको ऐसी की ऐसी याद कर लेनी है।
Now let us see some few other points. Diverse data sets. The India dataset platform is expected to be one of the largest and most diverse collections of anonymized data sets. देखिए डाइवर्स डेटा सेट होने का फायदा क्या है, आप जितनी ज़्यादा चीज़ों से सीखोगे आपका मॉडल उतना ही ज़्यादा क्या होगा, अच्छे से ट्रेन होगा। इसलिए डाइवर्स डेटा सेट होने बहुत ज़रूरी है। आपने अगर उस मॉडल में एमआरआई वाली जो अभी एग्जांपल लिया था, एक ही एमआरआई को आपने फोटोकॉपी करके उसमें डाल दोगे तो वो थोड़ी ट्रेन होगा। तो डाइवर्सिटी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर देखते हैं support for AI chip development. ये सेमीकंडक्टर्स, सेमीकंडक्टर्स का बहुत इंपॉर्टेंट है कि सेमीकंडक्टर्स के लिए हमने एक दिन पहले भी डिस्कस किया था कि Current Nama में ही आईसीईटी, आईसीईटी जो हमने डिस्कस किया था यूएस के साथ इंडिया का जो पैक्ट था, उसमें क्या देखा था हमने कि सेमीकंडक्टर्स जैसी टेक्नोलॉजी पे हम काम करेंगे। तो अगर सेमीकंडक्टर्स का इतना इंपॉर्टेंस है और अगर उस पर कोई क्वेश्चन आ जाता है तो आपको ये भी पॉइंट मेंशन करना है, ये भी पॉइंट मेंशन करना है कि एआई की चिप्स भी बनेंगी, है ना, और आईसीईटी में भी इसका इतना इंपॉर्टेंस है। तो आपके पास अब ढेरों पॉइंट्स हो जाएंगे। तो ये फायदा होता है रेगुलर current affairs देखने का। अब आप ये पॉइंट मिस कभी नहीं करोगे, ठीक है। So now let's see the last point. Additional initiatives include, और भी अदर इनिशिएटिव्स हैं जैसे कि स्किलिंग है कि सिखाएंगे तो सही ना, मॉडल तैयार कर दिया, किसी को चलाना नहीं आता है, अब गाड़ियां खूब सारी बना दी, कोई ड्राइवर की ट्रेनिंग ही नहीं दी किसी को, तो कोई यूज़ आएगा उन गाड़ियों का? नहीं आएगा। तो स्किलिंग भी बहुत ज़रूरी है कि इन मॉडल्स को तैयार कर दिया है लेकिन अब उन लोगों को स्किल करना है इस रिगार्डिंग कि वो क्या कर सकें, इनका यूज़ कर सकें। So this was about this technology. Now the draft national strategy of robotics. देखिए रोबोटिक्स क्या है अपने आप में, एक मिक्सचर है किस चीज़ का। अगर हम बात करें कि रोबोटिक्स में फिजिकल कंपोनेंट भी होते हैं, प्लस साथ ही साथ में उसमें प्रोग्रामिंग भी होती है। तो रोबोटिक्स अपने आप में बहुत ज़्यादा डाइवर्स एरिया है। जैसे आप ये नहीं कह सकते कि सिर्फ रोबोट्स एक ही पार्टिकुलर काम कर सकते हैं, वो आपको एग्रीकल्चर में भी हेल्प करेंगे, वो आपको डिफेंस में भी हेल्प करेंगे, सिक्योरिटी में आपकी हेल्प करेंगे और सर्जरी में आपकी हेल्प करेंगे। रोबोटिक सर्जरीज आज की डेट में होती हैं। तो इतने सारे इसके बहुत ज़्यादा वाइड एग्जाम्पल्स आपको मिल जाएंगे। तो उसी रिगार्डिंग पॉलिसी रिलीज की है, किसके लिए? पब्लिक कंसल्टेंसी के लिए, कि भाई आप पब्लिक में, उन्होंने पब्लिक डोमेन में ये जो पॉलिसी डाल दी गई है और अब क्या होगा कि जितने भी लोग हैं जो इस रिगार्डिंग कोई सजेशन देना चाहते हैं, अपना कोई प्रस्ताव रखना चाहते हैं, वो अब दे सकते हैं। तो इसका हम पॉइंटर्स देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स क्या है। Draft national strategy on robotics released. So the minister has released this policy and public consultation के लिए रिलीज की गई है। अलाइनमेंट विथ इंडिया एआई। देखिए अभी हमने इंडिया एआई डिस्कस किया था और ऑटोमेटिकली अब आप खुद भी समझ सकते हैं कि एआई का इससे रोबोटिक्स से भी कितना बेहतरीन लिंक किया जा सकता है, क्योंकि अगर आप अच्छे मॉडल्स बना के ट्रेन करके उसे रोबोटिक्स के साथ कनेक्ट कर दोगे तो आपकी बड़ी से बड़ी सर्जरी भी एक रोबोट इजीली परफॉर्म कर देगा।
ठीक है, अब इसका यूज़ कैसे आ सकता है? जैसे सपोज कीजिए कि कहीं पे डॉक्टर बहुत दूर है, लेकिन एक जो मरीज़ है, जो पेशेंट है, उसे उसकी नेसेसिटी है, तो वो क्या कर सकता है? सिंपली रिमोटली ऑपरेट करके उसको ट्रीट कर सकता है। तो इतना अच्छा इसका एप्लीकेशन है। नेशनल रोबोटिक्स मिशन, देखिए ये नेशनल रोबोटिक्स मिशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है अपने आप में कि to lead in robotics development एक comprehensive national robotic mission is proposed including the establishment of robotics innovation unit. ये आपको याद करनी है, रोबोटिक्स इनोवेशन यूनिट बनेगी जिसमें ये सारी चीज़ें क्या होंगी, प्रोग्रेस करेंगी। और की पिलर्स ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि कहाँ कहाँ ये यूजफुल होती है, जैसे कि invention across the pillars, innovation in research and development, ये सारी हमने डिस्कस कर लिए, डेमोन्स्ट्रेशन, टेस्टिंग, कमर्शियलाइजेशन, ओके। तो ये सारी चीज़ें एग्रीकल्चर में और मेडिसिन में ये हर जगह यूज़ हो सकता है रोबोटिक्स। और ये एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जिसकी हमने शुरुआत में भी बात की थी। अब देखिए, अगर आपने दो तीन दिन पहले का भी करंट नामा देखा होगा तो उसमें ये काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली कवर किया गया था। और इसी रिगार्डिंग आज जो आर्टिकल्स आए हैं वो जस्ट एन अपडेट है, ये बताने के लिए कि आपको रोज़ एक ही आर्टिकल को बार-बार रिपीटेटिवली नहीं पढ़ना है, जो उसके अंदर इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है सिर्फ आपको वही ग्रैब करना है। Now see, abortion please, Supreme Court ask AIIMS for fresh report on condition. तो हमने कहाँ तक देख लिया था पहले? हमने देख लिया था कि जो विमेन है जिन, जिनके लिए पहले परमिशन मिल चुकी थी कि वो अबॉर्शन करवा सकती हैं, तो फिर दो जज की बेंच थी, उन्होंने क्या बोला था कि अब सीजेआई लीड करेंगे और आगे क्या इस डिसीजन लेंगे। तो अब ये रिक्वेस्ट किया गया है एम्स से कि आप दोबारा बताइए कि क्या जो है रिपोर्ट है वो दोबारा आप बना के बताइए कि ये प्रोग्रेस कर सकते हैं अबॉर्शन कि नहीं कर सकते आगे। फिर दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट कमेंट यहाँ पे आया है, किसका? सीजेआई का। देखिए ये कमेंट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्या दिखाता है कि इंडिया में लॉज कैसे हैं और बाहर लॉज कैसे हैं। तो India's abortion law is pro choice liberal ahead of other nations, यानी कि यहाँ सीजेआई ये कहना चाहते हैं कि इंडिया के जो लॉज हैं वो अदर कंट्रीज के लॉज से बहुत ही ज़्यादा क्या हैं, प्रोग्रेसिव हैं। कैसे? हम एक एग्जांपल की बात करेंगे। जैसे यूएस का एक स्पेशल केस था, जैसे टेक्सास में क्या था, टेक्सास में था कि आप अबॉर्शन पे कंप्लीटली बैन लगा देंगे। तो टेक्सास में कंप्लीट बैन था अबॉर्शन पे, अनटिल एंड अनलेस कोई एक्सेप्शनल केस हो, कौन सा, कि बच्चे की जो है आप अगर जो फीटस है उसको किल करते हैं, किस केस में, मदर की जान बचाने में, ठीक है, तभी आप उसको किल कर सकते हैं। लेकिन टेक्सास में बाकी अन्य केस के लिए क्या था, अबॉर्शन बैन था। लेकिन उसका रेफरेंस देते हुए हमारे सीजेआई ने कहा है कि हमारे इंडिया के लॉज बहुत प्रोग्रेसिव हैं, यहाँ सिर्फ ऐसा नहीं है कि कंप्लीट ब्लैंकेट बैन है, यहाँ पर हम हर एक के राइट्स का ध्यान रखते हैं, जैसे कि वुमेन का अपनी बॉडी पे क्या अधिकार है हम उसका भी ध्यान देते हैं, यानी कि एमटीपी।
मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, और उसी के रिगार्डिंग ये पूरा डिटेल में आर्टिकल आया है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है कि आप दोबारा से अब फीटस की वायबिलिटी है, जैसे कि हमने डिस्कस किया था कि जब टर्मिनेट करते हैं प्रेगनेंसी को तो पहले आपको फीटस को किल करना होगा, लेकिन वो कब करते हैं, जब फीटस अनफिट हो, अनवायबल हो बर्थ के लिए। लेकिन इस केस में तो वायबल था, तो वही सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा पूछा है कि करना क्या है आखिर, ठीक है। तो इसको एक बार दोबारा रिवाइज कर लेते हैं, just for the revision purpose. Already हम कवर कर चुके हैं। केस आपको पता है, 27 ईयर ओल्ड मैरिड वुमेन जिनका एप्लीकेशन गया था, और ये एप्लीकेशन क्यों गया था, बिकॉज इंडिया में क्या होता है कि अगर जो प्रेगनेंसी है वो पहले अगर हम बात करें 20 वीक्स की है, तो 20 वीक्स की अगर प्रेगनेंसी है तो उसके अंदर आपको एक डॉक्टर की एडवाइस, यानी एक मेडिकल प्रैक्टिशनर, एक डॉक्टर भी अगर आपको ये एडवाइस कर देता है कि हाँ प्रेगनेंसी क्या कर सकते हैं, अबॉर्ट कर सकते हैं या फिर टर्मिनेट कर सकते हैं, तो भी आप उसको क्या कर सकते हो। बेसिकली यहाँ एडवाइस का मतलब ये नहीं है कि आप डॉक्टर के पास गए या डॉक्टर को फ़ोन कर लिया, सर मुझे एडवाइस चाहिए, मैं कर सकती हूँ या नहीं कर सकती हूँ, ऐसा नहीं है। बेसिकली ये ऑल लीगल प्रोसीजर है, ठीक है। अगर 20 से 24 वीक्स की प्रेगनेंसी है उस केस में क्या होगा कि आपको दो मेडिकल प्रैक्टिशनर्स का क्या लेना पड़ेगा, कंसेंट लेना पड़ेगा, और उसके बाद में क्या होगा, आपका प्रेगनेंसी का टर्मिनेशन होगा। नेक्स्ट, आफ्टर 24 वीक्स, अगर 24 वीक्स प्रेग्नेंट हैं या फिर उसके बाद हैं, उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, एक मेडिकल बोर्ड बनेगा जो कि डिसाइड करेगा कि प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो ये वैसे हम डिस्कस कर चुके हैं, but just for revision purpose we are discussing it again. तो इसके बाद की जो ये जो पूरी डिटेल्स हैं जो हमने देख ली थी कि what about the rights of unborn child, जो सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा से रिकंसिडरेशन के लिए कहा है एम्स को, तो ये सारी इंफॉर्मेशन हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। So thank you everyone and I hope आपको सारी चीज़ें आज क्लियर होंगी। एंड uh, जो डेली Current Nama है इसको पढ़ने की इंपॉर्टेंस क्या है वो भी आपको समझ में आई होगी। प्लस साथ ही साथ एक और इंफॉर्मेशन है कि आपका क्वेश्चन ऑफ द वीक के जो रेस्पॉन्सेज हैं बहुत बेहतरीन हैं, और मैं ये उम्मीद करता हूं कि आप इसी तरह बहुत अच्छे आंसर्स लिखें और किसी भी प्रकार का कोई भी आपके पास डाउट आ रहा है तो आप उसे ज़रूर पूछिए। So thank you everyone for watching.